कनहया लाल मानिक लाल मुन्शी इन्हें मुन्शी के नाम से भी जाना जाता है ये भारतिय स्वतंत्रता संग्राम के सेनानी, राजनेतिग्य, लेखक तता शिक्षा विध्थे इनका जन 29 दिसंबर 1887 को भरूच गुजरात में हुआ भरूच में ही ये प्रारंबिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद वडोद्रा चले गए यहां इनके गुरुओं में से एक सुप्रख्यात कवी, दार्शनिक तथा महायोगी श्री और अबिंदो होश थे पेशे से वकील मुन्शी जी ने अन्य महत्वपूर्ण कारे भी किये जिन में उस राष्ट्रे ध्वज समिती का सदस्य होना भी शामिल है जिसने वर्तमान भारतिय ध्वज को चुना ये भी आर अम्बेड करके नृत्तत्व में कारे रत भारतिय सम्विधान कमेटी के सदस्य भी रहे एतिहासिक मंदिर सोमनात के पुनर निर्मान में भी इन्होंने महत्वपूर्ण भुमी का निभाई मुन्शी जी ने उत्तरप्रदेश के गवर्नर पदपर भी कारे किया राजनेता तथा लेखक होने के साथ साथ मुन्शी जी पर्यावरण विद्भी थे 1950 में पन महोटसव का प्रारंब इन्होंने ही किया इन्होंने गुजराती तथा अंग्रेजी में पहुत सी रचनाय लिखी जिनमें प्रमुख हैं इन्हें अनेकों सम्मान प्राप्त हुए इनके नाम पर डाफ टिकट प्रारंब किया गया जैपुर में एक पत मुन्शी जी के नाम पर ही है भारतिय विद्या भवन ने भी इनके नाम पर एक अवार्ड कुलपती मुन्शी अवार्ड देना प्रारंब किया तिरुआनंत पुरम में एक विद्याले को मुन्शी जी का नाम दिया गया